ऑलराइट, सो जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से प्रॉमिस किया था कि जो ग्रीन स्टिक मास्क है उसके सारे इंग्रेडिएंट्स के ऊपर मैं रिसर्च करूंगा और आप लोगों के सामने लेकर आऊंगा, तभी जो है मैं अपना कंक्लूजन दूंगा कि आपको उसको परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सो यार आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद में मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो है, इसकी जो वेबसाइट है, जो इसकी जो मेन वेबसाइट है जो कि चाइना की कंपनी है, तो वहां से मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो है निकाले हैं और आज की वीडियो में पूरी डिटेल में इसका रिव्यू करने वाला हूं। लास्ट में मैं अपना कंक्लूजन दूंगा कि आपको इसको परचेज करना चाहिए या नहीं। सो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और पहली बार अगर चैनल पे आ रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, because मैं एक्ने, हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स और स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स से वीडियोस बनाता रहता हूँ। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो यार, सबसे पहली बात हम इसके इंग्रेडिएंट से स्टार्ट करते हैं। उसका जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है matcha, aloe, jojoba seed oil और इसके अंदर चावलिन क्ले डाला गया है जो कि इसको एक फेस मास्क बनाता है, ठीक है। और दो तीन जो इंग्रेडिएंट है जो कि डाले गए हैं इसको अच्छे से स्प्रेड करने के लिए, ठीक है। तो जैसा कि कंपनी क्लेम करती है कि आपके ऑयल को हटाएगा, बिल्कुल हटाएगा। दूसरी बात कि आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, because इसके अंदर जोजोबा ऑयल है तो ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। इसके अंदर एलो है तो ये आपकी स्किन को जो है डेफिनेटली जो है मॉइस्चराइज करेगा। लेकिन मेन बात आती है कि बहुत सारे लोग इसको परचेज करना चाहते हैं because ये ब्लैक हेड्स को रिमूव करता है और एक्ने को कंट्रोल करता है। आइए इस पे बात करते हैं। तो देखो सबसे पहली बात, इसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट हैं सब आपकी, अगर आपकी स्किन अगर एक्ने प्रोन स्किन है तो उसके लिए हेल्पफुल है, आ, आपके एक्ने को थोड़ा बहुत कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई एक ऐसा इंसान है आ, जिसके बहुत सारे एक्नेज हैं, जिसको हर दिन एक दो बम्स हो रहे हैं अपने स्किन पे, व्हाइट हेड्स हैं, बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स हैं अपने नोज एरियाज में, अपने चिक एरियाज में, तो आपके लिए ये प्रोडक्ट नहीं है। क्यों नहीं है? Because इसका एक सबसे बड़ा रीजन ये है मेरे भाई कि इसके जितने भी इंग्रेडिएंट हैं आपकी स्किन को मॉइस्चराइज कर सकते हैं, ऑयल को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन ना जोजोबा ऑयल, ना एलोवेरा, ना ही चावलिन के लिए आपके ब्लैक हेड्स को रिमूव करेगी। ये सिर्फ एक मान लीजिए एक फेस मास्क है जो कि आपकी स्किन को प्योरीफाई कर सकता है, ऑयल हटा सकता है, लेकिन आपकी जो एक्नेज हैं उनको रिमूव नहीं करेगा, ना ही आपको जो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े ब्लैक हेड्स हो जाते हैं उन पे वर्क करेगा। ये सिर्फ आपकी स्किन को क्लीन करेगा कि हाँ आपकी अगर स्किन के ऊपर डस्ट एंड डर्ट है तो आप इसको डेफिनेटली ट्राई आउट कर सकते हो, आपके लिए ज़रूर जो है ये हेल्पफुल होगा। लेकिन अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये मेरी स्किन के से जितने भी एक्नेज हैं उनको हटा देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये मेरे ब्लैक हेड्स को हटा देगा, ऐसा भी बिल्कुल नहीं होने वाला। और सबसे बड़ी बात आती है कि इसको अब खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसकी प्राइसिंग है ग्यारह सौ रुपीज़। इंडियन मार्केट में इसकी प्राइसिंग है ग्यारह सौ रुपीज़ और I think ग्यारह सौ रुपये में ये प्रोडक्ट आप लोगों को परचेज नहीं करना चाहिए। दो रीज़न है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। दूसरी बात, ग्यारह सौ रुपये में आपको इससे अच्छे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, पूरा एक्ने ट्रीटमेंट का किट मिल जाएगा आपको, जो वाओ की कंपनी से आता है वो I think seven hundred hundred and eight hundred के अप्रॉक्स है, तो आप वो परचेज कर सकते हैं, वो बहुत अच्छा वर्क करेगा आपकी स्किन के ऊपर। दूसरा, वाओ के जो प्रोडक्ट्स हैं उसके सारे इंग्रेडिएंट्स प्रीमियम होते हैं, तो ये प्रॉब्लम भी नहीं है। और जो पर्टिकुलरली मेंशन करके लिखा हुआ है कि हाँ ये एक्ने ट्रीटमेंट के लिए है, ठीक है, यहाँ पर ऐसा नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर सिर्फ मेंशन किया गया फेस मास्क और जो उसका इंग्रेडिएंट है वो है टी ट्री, ठीक है, सॉरी टी ट्री नहीं, आ, आपका है ग्रीन टी। तो ग्रीन टी कभी भी आपकी स्किन के ऊपर मिरेकल नहीं कर सकती है, आपके आ, ना स्कार्स के ऊपर ज़्यादा वर्क करेगी, ना ही आपके आ, जो है पिंपल्स वगैरह को रिमूव करेगी, ओनली रिमूव करेगी आपके डस्ट एंड डर्ट को, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ और मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो से। सो, जो भी लोग परचेज करना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूंगा, लेकिन मैं इसको सजेस्ट नहीं करूंगा, सारे रीजंस मैंने अब कवर कर दिए हैं। इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट पूरे यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताई क्योंकि किसी ने इतना रिसर्च किया ही नहीं, ठीक है, लोगों ने देखा ठीक है हाँ बना दिया, लेकिन नहीं, मैंने पूरी रिसर्च करके लिस्ट तैयार करी आप लोगों के लिए, बताया आपको। सो इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर देना और जो भी ऑनेस्ट ओपिनियन था मेरा वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। सो वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही कॉन्टेंट के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ रहे।